हेलो फ्रेंड्स, मैंने कुछ समय पहले एक शॉर्ट वीडियो अपलोड की थी, इसकी मुझे फुल वीडियो की रिक्वेस्ट आई थी। तो ये है पहाड़ी हमारी एग करी की फुल वीडियो। देखिए आपने हमने कढ़ाई में यहाँ पर एग उबाल दिए हैं। यहाँ बुआ जो है मसालों की तैयारी कर रही है और साथ में चूल्हे पे अंडे उबल रहे हैं और यहाँ पर सिलबट्टे मसाले पीसे जा रहे हैं। टमाटर, लहसुन, प्याज, साबुत जीरा, साबुत धनिया, इन सबको लेके बुआ ने अच्छे से पीस लिया है। बुआ हमारी पहाड़ में रहती है तो पहाड़ी खाना और चटपटा खाना बनाती है और इनके हाथ में जो टेस्ट है ना वो आपको और कहीं नहीं मिलेगा। तो ये हमारे एग उबल गए हैं कढ़ाई में देखो, और हमने इनको छील लिया है। गरम गरम देखो हाथ से निकाल दिए छील के। अब बारी है इन्हें फ्राई करने की। और साइड से बुआ ने मसाला भी तैयार कर दिया, जो पिसा हुआ है उसमें और पिसे हुए मसाले हल्दी, मिर्च, नमक, धनिया वगैरह मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर बुआ देखो नमक सूंघ के डालती है, सही कहती है कि नमक जो होता है वो कम ज़्यादा नहीं होता है, बिल्कुल ठीक होता है। ये एक प्रथा है पुरानी, शायद आप लोग भी कुछ लोग करते होंगे। तो एग छील चुके हैं, अब एग जो है हमारे फ्राई होने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि एग करी है तो एग फ्राई होके बनाए जाते हैं, जिससे इसका टेस्ट जो होता है इन्हेंस होता है। अगर खाली उबाल के डालेंगे तो उतना मज़ा नहीं आता है। तो ये इस तरह से एग बुआ ने फ्राई कर लिए हैं। देखो आप देख रहे हैं सारा काम चूल्हे पे हो रहा है, पहाड़ की ये तो खासियत है। इसमें जो होता है ना, इस सब्जी में भी वो एरोमा जाता है, जो स्मोकी फ्लेवर आता है वो उसको एक अलग ही लेवल पे पहुंचा देता है। तो यहाँ पर प्याज भुनने को डाल दिए हैं बुआ ने, प्याज डल चुके हैं तेल में एग फ्राई होने के बाद। अब इसमें पड़ेगा मसाला। तो मसाले से पहले बुआ इसमें टमाटर डालेगी, कुछ टमाटर उन्होंने पहले ही डाल दिए हैं। फिर उसके बाद इसमें जो मसाला उन्होंने हाथ से पीसा था अभी सिलबट्टे में आप ही के सामने, वो उसमें मिक्स किया जाएगा। तो ये देखो प्याज लगभग फ्राई होने वाले हो रहे हैं और आँच थोड़ा बुआ ने इसमें बढ़ा दी है, शायद प्याज को थोड़ा सा काला किया जा रहा है। अब इसमें टमाटर और दूसरे मसाले जो बुआ ने पीसे थे वो डाल दिए हैं। तो यहाँ पर सब कुछ जो है वो बिल्कुल पारंपरिक तरीके से बनाया जा रहा है, तो इससे जो इसका स्वाद होता है ना वो बढ़ के आता है। तो देखते हैं आगे कैसे इसमें, अब इसमें एग जो है वो डाल दिए गए हैं क्योंकि मसाला पक गया है। अब एग में थोड़ा सा मसाले को डाला जाएगा, एक तरह से मैरिनेट हो जाएगा इसके साथ, और फिर इसमें थोड़ा सा पानी मिलाया जाएगा। वैसे बुआ पानी इसमें कम ही डालती है, थोड़ा लटपटी सब्जी बनाती है। पहाड़ में कहते हैं लटपटी, जिसमें कम पानी होता है, जिसमें थोड़ा सा गाढ़ापन होता है, उसे कहते हैं लटपटी सब्जी। तो उसमें भी थोड़ा सा कम पानी डालेगी, उतना डालेगी जितना एग एब्जॉर्ब कर ले और थोड़ा सा ये सूख जाए। तो देखो लास्ट में देखो तरी कितनी कम बनी है, ये देखिए। और ये चावल या आप रोटी के साथ इसे परोस सकते हैं। तो यहाँ पर चावल के साथ भी है और ये रोटी के साथ भी है। तो जैसा आपको अच्छा लगे वैसा खाइए, खिलाइए, एंजॉय कीजिए। आप भी बनाइए, खाइए और सभी दोस्तों को भी खिलाइए। आशा करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है।
और अगर ना भी पसंद है तो भी, या इसमें कोई अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ सुधार की गुंजाइश है तो आप उसको भी बता सकते हैं। Thank you, bye bye.